मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री Shivraj Singh Chauhan ने Congress पार्टी, गांधी परिवार और kamalnath पर हमला बोला है। दरअसल मुख्यमंत्री Shivraj Singh Chauhan का कहना है, आरोप है कि पहले गांधी परिवार देश को ठगा करता था, लेकिन अब kamalnath ने जो है गांधी परिवार को ही ठग दिया है। ऐसा आरोप वो इसलिए लगा रहे हैं क्योंकि गुरुवार को मंडला में priyanka gandhi एक जनसभा को संबोधित कर रही थी। जनसभा के दौरान उन्होंने स्कूली बच्चों के लिए कुछ घोषणाएं की, लेकिन इन घोषणाओं में बीच में ही कुछ सुधार करवाया गया, जिसके बाद मुख्यमंत्री Shivraj Singh Chauhan का ये बयान शुक्रवार को प्रदेश की राजधानी भोपाल में आया है। वैसे मध्य प्रदेश में 17 नवंबर को चुनाव होने हैं, दोनों ही पार्टियों का चुनाव प्रचार जो है अभी चल रहा है, लेकिन अभी उस तरीके से उस लेवल पर नहीं पहुंचा है क्योंकि अभी श्राद्ध या पितृपक्ष चल रहा है और दोनों ही पार्टीज के नेता जो हैं ये समझते हैं कि अगर कोई नया काम शुरू करना हो तो उसको नवरात्रि के समय शुरू करेंगे। जैसे कि दिमनी में अभी नरेंद्र सिंह तोमर को भारतीय जनता पार्टी ने उतारा है, लेकिन वो एक भी बार अभी दिमनी में नहीं गए हैं और माना यह जा रहा है, उनके जो करीबी लोग हैं वो ये कह रहे हैं कि वो नवरात्रि के पहले दिन, पहले नवरात्रि के दिन दिमनी जाएंगे, वहाँ पूजा अर्चना करेंगे और उसके बाद अपना जो है प्रचार करेंगे। वैसे दोनों ही दल जो है मध्य प्रदेश में आदिवासियों को लुभाने की कोशिश कर रहे हैं और ऐसा दिख भी रहा है। Congress पार्टी की तरफ से राहुल गांधी की सभा हो वो शहडोल में हुई, आदिवासी बाहुल्य इलाके में हुई, मंडला में priyanka gandhi की सभा आदिवासी बाहुल्य इलाके में हुई और Congress पार्टी के पास एक जो है बहुत बड़ा तीर भी है उनके हाथ में लगा, एक मुद्दा भी उनके हाथ में लगा और वो दशमत रावत के ऊपर जो सीधी में पेशाब कांड हुआ था वो एक बहुत बड़ा मुद्दा बन के मध्य प्रदेश में Congress पार्टी के लिए मददगार साबित हो रहा है, क्योंकि आदिवासी जो वोट बैंक है उसको दोनों ही पार्टी जो अपनी तरफ करना चाहती हैं। सैंतालीस सीटें आदिवासियों के लिए रिजर्व्ड हैं। पिछली बार Congress को मेजॉरिटी सीटें आदिवासियों की मिली थी और माना मध्य प्रदेश में ये जाता है कि जो आदिवासियों की मेजॉरिटी सीट जीता है मोस्ट ऑफ द टाइम्स अक्सर उसी की, उसी पार्टी की, उसी दल की जो है मध्य प्रदेश में सरकार बनती है। इससे पहले 2013 में और 2008 में भारतीय जनता पार्टी को आदिवासियों की मैक्सिमम सीट्स मिली थी, इस वजह से उनकी मध्य प्रदेश में सरकार बनी थी। Congress पार्टी जो आदिवासियों को अपनी तरफ रखना चाहती है इस बार और इसलिए पूरी एफर्ट्स जो वो है आदिवासियों पे अपनी फोकस कर रही है। दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी भी आदिवासी वोट बैंक को अपनी तरफ लुभाने के लिए कोशिश कर रही है और बहुत प्रयास उसके लिए हो रहे हैं, चाहे वो हबीबगंज रेलवे स्टेशन का नाम रानी कमलापति रेलवे स्टेशन में तब्दील करना हो, और भी बहुत सारे अटेम्प्ट्स हो रहे हैं। लेकिन भारतीय जनता पार्टी को जो है, जो सीधी का पेशाब कांड है, क्योंकि आदिवासी के ऊपर पेशाब किया गया था और जो पेशाब करने वाला व्यक्ति था वो भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता था, इसलिए वो जरा सा महंगा पड़ रहा है। इसके अलावा भारतीय जनता पार्टी अभी फिलहाल मध्य प्रदेश में हालांकि चुनाव प्रचार उस लेवल पे नहीं पहुंचा है, लेकिन अभी भी भारतीय जनता पार्टी जो है Congress के जो दिग्विजय सिंह का जो 2003 से पहले का कार्यकाल था उसको अटैक कर रही है। कह रही है 2003 से पहले मध्य प्रदेश में बिजली, सड़क, पानी की क्या हालत थी, उसका कंपैरिजन अभी आज की डेट से किया जा रहा है। और साथ ही साथ kamalnath के ऊपर भी अटैक किया जा रहा है, चाहे वो गृह मंत्री अमित शाह हो, दो बार उन्होंने यहाँ पे मध्य प्रदेश में प्रेस कॉन्फ्रेंस, एक बार प्रेस कॉन्फ्रेंस की और दूसरी बार कहा है कि करप्शन नाथ के नाम से kamalnath को संबोधित किया है। हालांकि ये मामला भी थोड़ा सा पार्टी के लिए थोड़ा सा उल्टा बैठ सकता है, क्योंकि केंद्र में पिछले लगभग नौ सालों से भारतीय जनता पार्टी की सरकार है और मध्य प्रदेश में तो पिछले बीस सालों से पंद्रह महीने अगर kamalnath का कार्यकाल छोड़ दें बीच का तो bjp की सरकार है और इस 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 दौरान जो है कोई एक्शन kamalnath के यहाँ के खिलाफ नहीं लिया गया है। और एक जो बड़ा मुद्दा और सामने उभर कर आया है, शायद उसकी वजह से जो है थोड़ा सा bjp की स्ट्रैटेजी में भी चेंज हुआ है, वो है राहुल गांधी अब ओबीसी की बात कर रहे हैं और जाति के आधार पर जनगणना की बात कर रहे हैं और ओबीसी का मुद्दा उठाने के बाद जो है भारतीय जनता पार्टी भी अब थोड़ा अपने डिफेंसिव मोड से बाहर आ गई और कह रही है कि हमने तो तीन तीन मुख्यमंत्री पिछले अठारह साल में या बीस साल में मध्य प्रदेश में ओबीसी दी ओबीसी के दिए हैं, इसलिए Congress पार्टी का ये कहना कि ओबीसी के खिलाफ भारतीय जनता पार्टी ये बिल्कुल सही नहीं है। हेमेंद्र शर्मा, भोपाल, Chunav Aaj Tak।